Hello everyone, welcome to this new learning video. तो आज के इस वीडियो में हम folding staircase के बारे में बात करने वाले हैं। इसे chain staircase, स्लैबलेस staircase कहा जाता है। तो इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो tread क्या होता है, rise क्या होता है और फ़्लाइट की हमें विड्थ कितनी रखनी चाहिए मिनिमम, इसके बारे में बात करने वाले हैं। और folding staircase ज़्यादातर हॉल में दिया जाता है और जो कॉमन staircase होते हैं इससे अलग होता है folding staircase. इसमें वेस्ट स्लैब नहीं होता, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये चेन टाइप होता है, इसमें नीचे वेस्ट स्लैब ही नहीं होता, तो ये अलग होता है नॉर्मल staircase से। तो मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया है किस तरह से folding staircase को बनाया जाता है, फॉर्मों को किस तरह से लगाया जाता है। तो इस वीडियो को देख लीजिए, आपको आई बटन में मिल जाएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो अब हम tread क्या होता है और rise क्या होता है इसके बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो ये जैसे कि आप सामने देख पा रहे हो, जहाँ पे हम पाँव रखते हैं उसके ऊपर, तो ये हमारा tread हो जाता है। और ये जो वर्टिकल आपको दिखाई दे रहा है ये हमारा rise होता है। तो tread और rise आपको पता चला होगा। और इसकी थिकनेस आप देख पा रहे हो इस folding staircase की थ्री इंच होती है और इसके नीचे वेस्ट स्लैब नहीं है, जो नॉर्मल staircase में होती है वेस्ट स्लैब इसके नीचे नहीं है, तो इसीलिए इसे folding staircase कहा जाता है। तो अब हम tread का और rise का मिनिमम size कितना रखना चाहिए और मैक्सिमम कितना होता है इसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे tread की size के बारे में यहाँ पे बात करेंगे तो ये 250 टू 300 mm तक होना चाहिए अकॉर्डिंग टू द I S 456 2000। तो यहाँ पे जो सामने आपको वर्टिकल आपको rise दिखाई दे रहा है, इसकी size के बारे में बात करेंगे तो ये 150 टू 200 mm तक ये मिनिमम हमें होना चाहिए। पे हमने tread की size 10 इंची रखी है और rise की size हमने यहाँ पे 6 इंची रखी है और इसकी थिकनेस 3 इंच है। और इस तरीके से यहाँ पे हमें tread और rise का हमें size इस तरीके से डिसाइड करना होता है और यही हमें रेफ़र करना होता है according to the I S 456 2000। 10 inch से 12 इंच तक हम tread का size रख सकते हैं क्योंकि इस पे आसानी से पाँव रख सके और इस पर चढ़ सके। और यहाँ पे जब दौड़ते हुए जाएँगे तो staircase के ऊपर तो पैर ना फिसले, तो मिनिमम हमें 10 इंच और मैक्सिमम हमें 12 इंच तक size रखना चाहिए। तो rise के बारे में बात करेंगे तो ये मिनिमम 6 इंच होना चाहिए और मैक्सिमम हमें 7 इंच रखना चाहिए, क्योंकि जो बूढ़े लोग होते हैं उन्हें चढ़ने में तकलीफ़ होती है और थकान महसूस होती है, तो इसलिए मिनिमम हमें 6 इंच रखना चाहिए जो आसानी से उसके ऊपर से चढ़ सके और उन्हें थकान ना महसूस हो। तो यहाँ पे फ़्लाइट की विड्थ के बारे में बात करेंगे तो ये हमने मिनिमम हमें 3 फीट हमें रखना चाहिए ये फ़्लाइट विड्थ।
तो अब हम यहाँ पे लैंडिंग का डायमेंशन कितना होना चाहिए मिनिमम, इसके बारे में देखेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे सामने आप देख पा रहे हो, ये लैंडिंग होती है, मिड लैंडिंग कहा जाता है। इसे क्यों देते हैं? क्योंकि चढ़ने के बाद थकान महसूस होने के कारण यहाँ पर रेस्ट करने के लिए दिया जाता है। ये मिनिमम थ्री फीट होना चाहिए, जहाँ से हमें ये फ़्लाइट का विड्थ होता है उतना ही ये लैंडिंग का विड्थ होता है। तो इस तरह से हम डिसाइड करते हैं। तो ट्रेड कितना रखना चाहिए, राइज़र कितना होना चाहिए और फ़्लाइट की विड्थ कितनी होनी चाहिए और लैंडिंग का विड्थ कितना होना चाहिए, इसके बारे में कुछ तो आपने सीखा होगा। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, तो आपको इसी तरह के लर्निंग वीडियो मिलते रहेंगे।